गाइस आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। देखिए गाइस, अगर आपका बजट बिल्कुल कम है, मतलब कि आप सोच रहे हो कि दस हज़ार के अंदर में ही आपके लिए एक बेहतरीन solar panel भी हो जाए, एक बैटरी भी हो जाए और एक इन्वर्टर भी हो जाए, जिससे आप अपने घर का कम से कम फ़ैन और दो तीन LED लाइट्स जो है कम से कम 24 घंटे चला सको। तो आज के इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट गाइड करने वाले हैं कि आपको 10,000 के अराउंड में आपको कौन सा Solar लेना है, कौन सी आपकी बैटरी लेनी है और कौन सा आपको इन्वर्टर लेना है। साथ में दोस्तों, अगर आप कोई फ़ैन खरीदना चाहते हो, लाइट्स खरीदने चाहते हो, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो आप हम उसी टॉपिक पे बना देंगे, लेकिन उसके लिए आपको कमेंट ज़रूर करना है। हम उन लोग के लिए ये वीडियो बना रहे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा, जिनका बजट एकदम लो है, मतलब कि एकदम गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं और उनको Solar, बैटरी और इन्वर्टर तीनों खरीदना है। देखिए अभी क्या है कि गर्मी के सीज़न में अगर हम सीलिंग फ़ैन चलाते हैं, अगर एक सीलिंग फ़ैन 24 घंटे तक चलाते हैं तो अप्रोक्स अगर महीने दिन भी हम चला देते हैं तो 300-400 रुपये महीने का बिजली बिल आराम से आ जाएगा। तो वही आप दस हज़ार रुपये एक बार खर्च करोगे तो आप इन बिजली बिल से आप बच के रहोगे और आपका घर का बिजली बिल जो है एकदम ज़ीरो हो गया, ज़ीरो रुपये आएगा। अगर दोस्तों आपके एरिया में अगर इलेक्ट्रिसिटी बिल्कुल भी नहीं रहती है तब भी ये ट्रिक आपके ऊपर काम करता है, जिसमें आप एक solar panel, बैटरी और एक बेहतरीन इन्वर्टर लेके आप अपना काम चला सकते हो। कम से कम एक फ़ैन चला सकते हो और तीन से चार LED bulb जला सकते हो, वो भी पूरे चौबीस घंटे के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है, तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बैटरी के बारे में। बैटरी हमें कितने एम्पियर की खरीदनी चाहिए। देखिए गाइस, अगर आप बैटरी के बारे में सोचते हो तो आपको मैं तीन बैटरी रिकमेंड कर दूंगा। अगर आपका लोड ज़्यादा है तो आपको 100 एम्पियर की बैटरी लेनी चाहिए, लेकिन इसमें आपका बजट थोड़ा सा टाइट होना चाहिए, थोड़ा सा और ऊपर आपको भेजना पड़ेगा। जैसे बजट पहले दस हज़ार था तो इसमें बारह सौ तेरह हज़ार रुपये आपका बजट होना चाहिए। अगर आपका बजट अंडर टेन थाउजेंड है तो आपको क्या करना है, पचहत्तर एम्पियर का बैटरी लेना है या फिर चालीस एम्पियर की भी बैटरी ले सकते हो। अगर आप थोड़ा सा लोड बढ़ाना चाहते हो, एक फ़ैन की जगह पे आप दो फ़ैन चलाना चाहते हो तो आपको पचहत्तर एम्पियर की बैटरी लेनी पड़ेगी। या फिर अगर आपको सिंगल फ़ैन ही चलाना है तो आप चालीस एम्पियर की भी बैटरी ले सकते हो। ये पचहत्तर एम्पियर और चालीस एम्पियर की जो बैटरी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ये अंडर टेन थाउजेंड में ही आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको solar panel भी बताऊंगा कि आपको solar panel कौन सा लेना है। देखिए चालीस एम्पियर की अगर आप कोई बैटरी लेते हो तो आपका चार हज़ार रुपये से लेकर के पैंतालीस तक के अराउंड में आपको चालीस एम्पियर की बैटरी ईजिली मिल जाएगी। वही अगर आप चालीस एम्पियर की कोई Solar बैटरी लेते हो तो पाँच हज़ार से लेकर के साढ़े पाँच हज़ार के अराउंड में आपको मिलेगा। तो बात करें हम पचहत्तर एम्पियर की बैटरी के बारे में तो छः से सात हज़ार रुपये के अराउंड में मिलेगा। वही Solar बैटरी अगर आप लेते हो पचहत्तर एम्पियर की तो आपको आठ से दस हज़ार रुपये के अराउंड में आपको जाना पड़ सकता है। तो आप Solar बैटरी ना लेके आपको इन्वर्टर बैटरी ही लीजिएगा तो आपका काम हो जाएगा।
अब बात करते हैं अगर आप 40 एम्पियर की कोई बैटरी लेते हो तो आपको solar panel कौन सा लेना चाहिए। देखिए गाइज, आप 40 एम्पियर की बैटरी ले रहे हो या फिर 75 एम्पियर की बैटरी ले रहे हो या फिर 100 एम्पियर की बैटरी ले रहे हो, आपको 100 वाट का solar panel लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आपकी बैटरी फास्ट चार्ज होनी चाहिए तभी आपका बैकअप जो है पूरे 24 घंटे देखने को मिल सकता है। अदरवाइज दोस्तों बैटरी आपकी चार्ज ही नहीं होगी तो आप उस पर लोड जो है ज़्यादा समय तक नहीं चला पाओगे। तो 100 वाट का solar panel जो है आपकी बैटरी को अच्छी खासी स्पीड में चार्ज करते रहेगा, जिससे आप पूरे दिन भर इलेक्ट्रिसिटी आपकी नहीं भी रहेगी तो आपका solar panel से काम चल जाएगा। बैटरी थोड़ी सी चार्ज भी रहेगी तो एटलीस्ट रात भर आप अपना सीलिंग पंखा एक और कुछ LED Bulb जो है आप जला पाओगे। ठीक है, तो कम से कम आपको 100 वाट का solar panel लेना ही पड़ेगा। बात करें 100 वाट solar panel की प्राइस के बारे में तो आपको पैंतीस सौ रुपये से लेकर के पाँच हज़ार तक के अराउंड में मिल जाएगा। लेकिन आपको क्या करना है, कंपनी भी मैं आपको रिकमेंड कर दे रहा हूँ, आपको लेना है zun solar hundred watt mono PERC, ये आपको चार हज़ार से लेकर के पैंतालीस सौ के अराउंड में ही देखने को मिल जाएगा। तो आपको जन Solar लेना है जो कि मोनोपर्क में आता है। हमारी बैटरी को लगभग साढ़े चार एम्पियर से पाँच एम्पियर के आसपास में हमारी बैटरी को चार्ज करता है। और सेम यही solar panel हम यूज़ भी कर रहे हैं अपनी डेढ़ सौ एम्पियर बैटरी को चार्ज करने के लिए। सोचिए हम इस छोटे से solar panel को यूज़ कर रहे हैं डेढ़ सौ एम्पियर बैटरी को चार्ज करने के लिए। वही अगर हम बात करें इन्वर्टर के बारे में तो आपको बड़ा सा कोई इन्वर्टर खरीदने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपको सिर्फ दो फैन चलाना चाहते हो या फिर एक फ़ैन चलाना चाहते हो और कुछ लाइट्स चलाना चाहते हो तो उसके लिए आपको 300 से 400 रुपए के अराउंड में आपको ये एक कन्वर्टर मिल जाएगा, जो कि आपके बैटरी का करंट जो डीसी में होती है उसको ये एसी में कन्वर्ट करेगा और आपके घर का LED Bulb भी जला देगा और सीलिंग फ़ैन भी चला देगा। वही दोस्तों अगर आप डीसी सीलिंग फ़ैन का इस्तेमाल करते हो और dc LED Bulb का इस्तेमाल करते हो तब आपको कन्वर्टर लेने की भी कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जिसमें आप 300 से 400 रुपये आप ईजिली बचा पाओगे। यही दोस्तों हम बात करें कि हमारा solar panel लगभग हमारा चार हज़ार के अराउंड में हो जाएगा और बैटरी की बात करें, बैटरी हमारा चार हज़ार रुपये से लेकर के आठ हज़ार या फिर दस हज़ार तक में हो जाएगा। मतलब कि मैक्सिमम आपका, आपका budget चौदह हज़ार है और मिनिमम budget नौ से दस हज़ार रुपये होनी चाहिए। ठीक है गाइस, तो इसमें आपका सारा काम हो जाएगा और आप अपने घर पर कम से कम एक सीलिंग फ़ैन पूरे 24 घंटे चला पाओगे और 3 से 4 LED Bulb जो है 24 घंटे चला पाओगे। ओके गाइस, I think आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट जरूर कीजिए। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।